हेलो एवरीवन, मैं हूं शिवम द्विवेदी और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल GYANODAY ke GURU JI। बच्चों, ये आपका क्लास ट्वेल्थ का फिजिक्स का चैप्टर नंबर टू है, जिसका नाम है विद्युत विभव तथा धारिता, जिसमें आज हम लोग ये करने वाले हैं कि भाई संधारित्रों का संयोजन क्या होता है। इसके पहले वीडियो में हम लोगों ने बहुत सारी चीजें डिस्कस कर ली हैं। लगभग मैं बात करूं तो ये हमारा इस चैप्टर का टॉपिक से रिलेटेड सेकंड लास्ट वीडियो हो सकता है। इसका मतलब इसके बाद केवल हम बात करेंगे वान डी ग्राफ की। वान डी ग्राफ जनित्र के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे उसके बाद से फिर ये चैप्टर पूरा फिनिश हो जाएगा। तो चलिए फिर आज के सेशन को शुरू करते हैं। लेकिन आपके मन में एक सवाल होगा कि अगर मैं पिछले वीडियोस को देखना चाहूं तो कहां से देखूंगा, उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जाके आप लोग वो वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए फिर आज के सेशन को शुरू करते हैं। बच्चों, संधारित्र क्या होता है, मैंने पिछले वीडियो में बात कर ली है कि जहां पे दो प्लेटें होती हैं और पहली प्लेट पे प्लस क्यू आवेश, दूसरी प्लेट पे माइनस क्यू आवेश होता है, और उसके बाद उनकी एक प्लेट को पृथ्वी से जोड़ा जाता है, दूसरा जो हमारा, अ, होता है वो विद्युत स्रोत से जोड़ा जाता है। इसे हम लोग संधारित्र कहते हैं। तो चलिए फिर आज हम समझते हैं कि इनको आपस में जब कई बार जोड़ देते हैं, मतलब कई सारी समांतर प्लेट संधारित्रों को आपस में जोड़ते हैं, तो कोई एक कॉम्बिनेशन बनता है, कोई एक संयोजन बनता है, वो कितने प्रकार का होता है। तो पहला है हमारा श्रेणी क्रम संयोजन और दूसरा है हमारा समांतर क्रम संयोजन। सबसे पहले बात करेंगे कि श्रेणी क्रम संयोजन क्या होता है। ये ठीक वैसे ही है जैसे कि आपने क्लास टेंथ में प्रतिरोधों का श्रेणी क्रम संयोजन पढ़ा था, ठीक वैसे ही है। बस दिक्कत यह है कि वहां पे जो श्रेणी क्रम संयोजन का फॉर्मूला आया था और यहां पे जो श्रेणी क्रम संयोजन का फॉर्मूला आया था उसमें जमीन और आसमान का फर्क है। अब कैसे, ये समझना है। चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों यहां पे देखो, ये श्रेणी क्रम संयोजन है। हमने क्या किया है, एक समांतर प्लेट संधारित लिया है, फिर एक दूसरा समांतर प्लेट संधारित लिया है और तीसरा एक समांतर प्लेट संधारित लिया है, और इनको ऐसे जोड़ा है कि ध्यान से सुनना, समान श्रेणी क्रम संयोजन और उसके बाद चाहो तो आप लिख भी सकते हो। इनको ऐसे जोड़ा है कि पहले संधारित्र की पहली प्लेट को विद्युत स्रोत से तथा पहले संधारित्र की दूसरी प्लेट को दूसरे संधारित्र की पहली प्लेट से जोड़ देते हैं। पुनः दूसरे प्लेट, दूसरे संधारित्र की दूसरी प्लेट को तीसरे संधारित्र की पहली प्लेट से जोड़ देते हैं। उसके बाद तीसरे संधारित्र की दूसरी प्लेट को पृथ्वी से जोड़ दिया जाता है। ये कॉम्बिनेशन तभी संभव है जब तीन समांतर प्लेट संधारित्रों को लिया जाता है तब। अगर हम तीन से ज्यादा लेंगे तो इसके आगे ही आप ऐसे ही बढ़ा दोगे तो आप, अ, लिख देंगे पृथ्वी से जोड़ दिया जाता है। एक लाइन और लिखेंगे कि यदि संधारित्रों की संख्या इससे अधिक हो तो ऐसे ही आगे जोड़ते चले जाते हैं। ये हो गया हमारा क्या, श्रेणी क्रम संयोजन। इसका मतलब वही हो गया कि रेल का डब्बा है, आगे वाला जो है उसमें हेडलाइट है, फिर पहले डब्बे की, पहले डिब्बे के पिछले वाले हिस्से को दूसरे डब्बे के पहले वाले हिस्से से जोड़ दिया, फिर दूसरे डिब्बे के दूसरे हिस्से को तीसरे डिब्बे के पहले हिस्से से जोड़ दिया। वही है जो मैंने टेंथ क्लास में समांतर क्रम और श्रेणी क्रम प्रतिरोधों का संयोजन बताया था, ठीक वैसे ही है बच्चों। चलिए अब शुरू करते हैं। अब ध्यान से देखो, इसमें कुछ गूढ़ बातें हैं। गूढ़ बातें मतलब समझते हो ना, इंपॉर्टेंट वाली चीजें। तो बच्चों यहाँ पे हमारा पहला संधारित्र है। इस पहले संधारित्र को जैसे ही हमने विद्युत स्रोत से जोड़ा है तो पहले संधारित्र पर विभव V1 है, दूसरे संधारित्र पर विभव V2 है और तीसरे संधारित्र पर विभव V3 है। लेकिन अगर हम V1, V2 और V3 को आपस में जोड़ देंगे तो स्रोत में जो विभव आपका होगा उसके आप बराबर आ जाएगा V1 plus V2 plus V3। अब मैं इसको टेंथ क्लास में जो आपने प्रतिरोधों का संयोजन पढ़ा था उससे रिलेट करता हूं, तो आपको जल्दी से दिमाग पे चढ़ेगा। जो आपने टेंथ क्लास में प्रतिरोधों का संयोजन पढ़ा था, आपने देखा था कि श्रेणी क्रम संयोजन में धारा का मान समान होता है। वहां पे आपने पढ़ा कि वहां पे धारा का मान क्या होता है, समान होता है। तो यहां पर आपको देखना है कि इसमें जो आवेश है वो क्या है, समान है, और साथ ही साथ विभवांतर अलग होता है श्रेणी क्रम में। ठीक वैसे ही है कि विभवांतर हर प्रतिरोध के पास अलग-अलग होता था, तो यहाँ पे हर संधारित्र के पास विभवांतर अलग-अलग है। अब मैं इसको निगमन इसका करना शुरू करता हूं, जो मैंने बोला था वो आप लिख लीजिएगा। अब इसको आगे हम शुरू करते हैं। तो आप लिखोगे कि माना पहली प्लेट पे V1 विभव, दूसरी प्लेट पे V2 और, V2 और तीसरी प्लेट पर V3 विभव है। तो हम लिखते हैं सबसे पहले, लिखेंगे सबसे पहले कि माना संधारित्रों की, माना संधारित्रों की प्लेटों, प्लेटों पर विभव क्रमशः, विभव क्रमशः V1, V2 व V3 है। ऐसा हम लोग मान लेंगे कि इनकी जो संधारित्र हैं, उनकी प्लेटें हैं, उन पे विभव कितना है, V1, V2 और V3 है। तो पहले संधारित्र का जो धारिता है वो C1 है, दूसरे का C2 है, तीसरे का C3 है। इतना समझ में आया? तो अगर हम ध्यान से देखें तो हम लोग लिखेंगे पहले संधारित्र पर विभव। अगर मैं पहले संधारित्र पर विभव की बात करूं तो V1 बराबर आएगा Q upon C1, क्योंकि बच्चों इसके ऊपर भी आवेश कितना है, ये Q है, इसके ऊपर भी Q है, इसके ऊपर भी Q है, सबको आपने आवेश जो है बराबर दे रखा है, ये तो आप समझ ही रहे हो। इसी तरीके से अगर मैं निकालूं दूसरे संधारित्र, पर विभव, तो V2 बराबर आएगा आपका Q upon C to. फिर उसके बाद मैं निकालूं कि तीसरे संधारित्र पर, बहुत आसान है बेटा, तीसरे संधारित्र पर विभव, तो V3 बराबर आएगा Q upon C three. तो इतना आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा, V1, V2 और V3 मैंने यहाँ निकाल लिया है। अब हम लिखेंगे कि अतः कुल विभवांतर, ठीक है, तो हम लोग यहाँ लिखेंगे अतः, अतः कुल विभवांतर, बहुत आसान है, बस आपको इसको करना था, इस पे क्वेश्चन आ जाते हैं। अतः कुल विभवांतर V बराबर V1 plus V2 plus V3, value put करेंगे तो ये आप, आपका आएगा Q upon C one plus Q upon C two plus Q upon C three, और ये आपका V हो गया। अब इसके आगे करना शुरू करते हैं, ध्यान से देखना। इसमें से कुछ कॉमन है वो कॉमन ले लेंगे, तो हम लोग कॉमन क्या लेंगे, V बराबर ऊपर से देखो Q common है, आपका नीचे आएगा, आपका बचेगा one upon C one, one upon C two, one upon C three. तो हमने लिखा one upon C one, one upon C two plus one upon C three, ये बचेगा। इस Q को यार नीचे ले आओ, इस Q को आप नीचे ले आओ, तो इस Q को हम नीचे लाएंगे तो V बराबर आएगा आपका V upon Q और is equal to आएगा आपका एक बटे सी वन प्लस एक बटे सी टू प्लस एक बटे सी थ्री। समझ में आ गया इतना? अब एक चीज जरा ध्यान से देखना, मैं ऐसा मान लूं कि एक ही संधारित्र है जिसको आपने पृथ्वी से जोड़ा है और एक सिरा आपको आपने उसको स्रोत से जोड़ दिया है, इसकी धारिता C है, इस पर जो आवेश है वो कितना है और इसका विभव V है, मतलब इसको आप V विभव दिया हुआ है। अब एक बात बताना, अगर इन तीन संधारित्रों की जगह पे बेटा एक ही संधारित्र होगा तो क्या होगा? तो हम लिखेंगे कि जो मेरा V का वैल्यू आएगा ना वो आएगा Q upon C। समझ में आया क्या आएगा? Q upon C आएगा। तो यही चीज हमें शब्दों में लिखनी है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो, आगे बात करते हैं। कुछ नहीं है, बहुत आसान है, अगर आप देखोगे तो इससे आसान आपको कुछ मिलेगा नहीं। अगर आपने टेंथ क्लास बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है तब तो ये आपको, आप अपने आप कर लेते हैं, मुझे बताने की कोई जरूरत ही नहीं पड़ती, है ना। तो हम लोग यहां लिखेंगे कि यदि, यदि आ, ये जो मेरे संधारित्र हैं, ये संधारित्र ये और ये, यदि तीनों संधारित्रों, यदि तीनों संधारित्रों के स्थान पर, रिकॉर्डिंग हो रहा है ना, हाँ, ये तीनों संधारित्रों के स्थान पर एक ही संधारित्र हो, एक ही संधारित्र, वहां पे हम लोग ओम नियम लगाते थे ना, देखो रिलेट करना बहुत जरूरी है, रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि तीनों संधारित्रों के स्थान पर एक ही संधारित्र जुड़ा हो एक ही संधारित्र जुड़ा हो तब, तब बेटा जो V का वैल्यू आएगा ना, तब V बराबर आएगा Q upon C, ये आएगा Q upon C आएगा। तो एक काम करते हैं, हम इसमें Q को नीचे ले आते हैं, तो हम यहां लिखेंगे कि V upon Q is equal to one upon C, ये आएगा कि नहीं। अब V upon Q को हम उठा के इसमें रख देंगे, समझ में आई बात। तो अब ये आपने समीकरण, पता नहीं ये आपने समीकरण माने थे या नहीं माने थे, अगर नहीं माने थे तो सो गुड, तो इसको आप समीकरण नंबर एक मान लोगे, अगर माने थे तो आप चार लिख लोगे, ठीक है। तो आप लिखोगे अतः समीकरण नंबर एक से, समीकरण नंबर एक को देखो बेटा, और इसमें जो v upon Q लिखा हुआ है ना, उसकी जगह पे आपको लिख देना है वन अपॉन सी। तो आपका one upon C one plus one upon C two plus one upon C three आएगा, और ये मेरा श्रेणी क्रम संयोजन का निबंध फिनिश हो गया। कुछ किया क्या? नहीं। ये क्या किया? ये हमने प्रूफ कर दिया कि भाई ये श्रेणी क्रम संयोजन का सूत्र है। किसको जोड़ा है? प्रतिरोधों को नहीं, संधारित्रों को। संधारित्रों को आपस में जोड़ता, जोड़ा गया है और उनकी धारिता ये आई है हमारी। और धारिता, अब ऐसा मत कहना कि वहां प्रतिरोध को जोड़ा गया था, वहां प्रतिरोधकों को जोड़ते हैं और प्रतिरोध आता है, और यहां पे संधारित्रों को जोड़ा है, ये धारिता आई है। क्लियर हुआ? कुछ कुछ अंतर है श्रेणी क्रम संयोजन में। वहां पे आपका फॉर्मूला आर बराबर R one plus R two plus R three होता था, पर यहां पे उल्टा है। मैंने बोला ना था जमीन और आसमान का अंतर है। अब समांतर क्रम को करेंगे जब हम इसको, तो वो आएगा कुछ ऐसा, C बराबर C one plus C two plus C three. लेकिन अभी जाना नहीं है, इसको लिखना है यार, फिर उसके बाद हमें समझना है कि समांतर क्रम संयोजन क्या होता है। तो पहले इतना जल्दी से लिख लीजिए, और आप जरा ध्यान से देखना, जो आप बताने जा रहा हूं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहां से क्वेश्चन पेपर में आता है। अब एक बात बताइएगा, अगर C की वैल्यू फाइंड आउट करोगे, ये C का मान निकालोगे, और ये C1 है, ये C2 है, ये C3 है। अगर आपको C1 का कुछ भी वैल्यू दे दिया गया है, कुछ भी वैल्यू दे दिया गया है, और उसके बाद C2 का कुछ भी वैल्यू दे दिया गया है, इन दोनों को अगर आप जोड़ोगे, जैसे प्रतिरोध नहीं होता था वैसे ही, तो आप अगर C1 और C2 का जो भी वैल्यू आपको दिया गया होगा उससे कम वैल्यू आएगा, मतलब C1, C2 और C3 का वैल्यू जितना भी होगा, मान लो ये पांच फेरेड है, ये छह फेरेड है, ये सात फेरेड है, तो ये पांच से भी कम आएगा। मतलब जैसे वो समांतर क्रम संयोजन होता था ना, वैसे ही यहां पर है कि अगर ये पांच है, ये छह है, ये सात है, तो इसका मान पांच से भी कम आएगा। समझ में आई बात? तो अभी हम इसको शब्दों में लिखेंगे कि कैसे होगा। तो आप लिखोगे कि स्पष्ट है कि, स्पष्ट है कि, स्पष्ट है कि कई संधारित्रों को, कई संधारित्रों को, स्पष्ट है कि कई संधारित्रों को श्रेणी क्रम में, कई संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर, कई संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर उनके, उनके तुल्य धारिता, उनकी तुल्य धारिता, उनकी तुल्य धारिता और कॉमा लगाओगे, ठीक है, उनकी तुल्य धारिता उन संधारित्रों, उन संधारित्रों के अलग-अलग, अलग-अलग मानों से, मानों से भी, अलग-अलग मानों से भी स्पष्ट है कि कई संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर उनकी तुल्य धारिता उन संधारित्रों के अलग-अलग मानों, अलग-अलग मानों के व्युत्क्रम का योग होती है। स्पष्ट है कि कई संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर उनकी तुल्य धारिता, है ना, उनकी तुल्य धारिता, यहां पे एक चीज और लिखना, का व्युत्क्रम बेटा, ठीक है, ये लिखना जरूरी है। अब कैसे, देखो बेटा, मैंने बोला कि कई संधारित्र हैं, यहां से पढ़ो बेटा, यहां से, उन संधारित्रों के अलग-अलग मानों के, तो बेटा उन संधारित्रों के अलग-अलग मान हमने लिख लिए हैं, अलग-अलग मानों के व्युत्क्रम मतलब इनका उल्टा व्युत्क्रम के योग, है ना, ये किसके बराबर होगी, ये कई संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ने पर, यहां से देखना, उनकी तुल्य धारिता का व्युत्क्रम, तो तुल्य धारिता सी होती है और उसका व्युत्क्रम इसके क्या होगी, बराबर होगी, ये लिखना जरूरी है, ठीक है। तो इसको लिख लीजिए, या फिर हम कुछ और बोल देते हैं वो लिख लीजिए। स्पष्ट है कि कई संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाए तो उनके तुल्य धारित, उनके तुल्य संधारित्र की धारिता उन संधारित्रों की अलग-अलग धारिताओं के योग के, धारिताओं के व्युत्क्रम के योग के बराबर होती है। तो बात वही है, चाहे ये लिखो चाहे आप वो लिखो, समझ में आ गया ये? ये था हमारा श्रेणी क्रम संयोजन। इसके बाद हम बात करेंगे समांतर क्रम संयोजन की, लेकिन उससे पहले आपको एक स्क्रीनशॉट लेना है, ठीक है, प्लीज टेक अ स्क्रीनशॉट। तो अब बात करते हैं कि भाई समांतर क्रम संयोजन क्या होता है, किसका समांतर क्रम संयोजन, संधारित्रों का समांतर क्रम संयोजन जिसमें धारिताओं का योग आएगा। कैसे जोड़ते हैं, क्या करते हैं, देखते हैं बच्चों। यहां पे देखो तीन संधारित्र बना रखे हैं, पहला संधारित्र, दूसरा और तीसरा संधारित्र है।
इसका एक सिरा हमने एक विद्युत स्रोत से जोड़ रखा है और उसके बाद दूसरा जो सिरा है उस दूसरे सिरे को हमने पृथ्वी से जोड़ रखा है। अब ये कैसा संयोजन है, जरा ध्यान से सुनना, हेडिंग डालना समांतर क्रम संयोजन और लिखना शुरू करना कि इस प्रकार के संयोजन में सभी संधारित्रों का पहला सिरा वैद्युत स्रोत से जोड़ा जाता है तथा दूसरा सिरा पृथ्वी से जोड़ दिया जाता है, जिस कारण जब आप स्रोत से इसको जोड़ोगे और इसको आवेश दोगे तो मान लो कि आपने इसको आवेश जो दिया है वो कितना दिया है, क्यू दिया है। ध्यान से देखना, इसको आवेश कितना दिया है बच्चों, क्यू। यहां पर जो आपका आवेश है ना वो कितना दिया है आपने, इसको क्यू आवेश दिया हुआ है। लेकिन ये जो क्यू आवेश है ना तीन हिस्सों में बढ़ जाता है। इस पहली प्लेट के ऊपर Q1, इसके ऊपर Q2 और इसके ऊपर Q3 आवेश आता है। इसका मतलब मैं लिख लूंगा कि यहां पर जो पहली प्लेट है हमारी, इस पहली प्लेट पे जो आवेश है वो प्लस क्यू वन है, दूसरी प्लेट पे जो आवेश है वो प्लस क्यू टू है और तीसरी प्लेट पे जो आवेश आता है वो प्लस क्यू थ्री आता है, अलग अलग। तो बच्चों जब जितना इधर होता है उतना ही तो इधर होता है, तो इसका मतलब इस तरफ जो हमारा आवेश होगा वो माइनस क्यू थ्री होगा, इस तरफ माइनस हमारा क्यू टू होगा और यहाँ पे हमारा माइनस क्यू वन आवेश आ जाएगा। क्यों, क्यों आएगा? क्योंकि ये जो पृथ्वी है ना इसके कारण दोनों थे, धनावेशित भी था और ऋणावेशित भी था, लेकिन जो ऋणावेशित जो, धनावेशित जो आवेश था वो इलेक्ट्रॉनों की वजह से निरावेशित हो जाता है। पिछले वीडियो में याद करो बताया है, ठीक है। तो ये Q1, Q2 और Q3 है, ये Q1, Q2 और Q3 है। इतना समझ में आया? तो कैसे लिखा है आपने इसको, जो मैं बोल रहा हूँ ना इसको शब्दों में लिखते जाओ, नहीं तो फिर एक दो दिन इंतजार करो, चैप्टर कंप्लीट होते ही नोट्स मिल जाएगा। बच्चों मैंने क्या बोला, मैंने बोला इस प्रकार के संयोजन में सभी प्रतिरोध, इस प्रकार के संयोजन में सभी संधारित्रों का पहला सिरा विद्युत स्रोत से जोड़ते हैं तथा दूसरा सिरा पृथ्वी से जोड़ दिया जाता है, ठीक है, समझ में आई बात। उसके बाद जब विद्युत स्रोत से प्लस क्यू आवेश दिया जाता है, लिखना है, जब विद्युत स्रोत से प्लस क्यू आवेश दिया जाता है तो धारिताओं के अनुसार यह Q1, Q2, Q3 में बट जाता है। धारिताओं के अनुसार भाई जिसमें धारिता अधिक होगी, एक फॉर्मूला समझा है आपने, देखो एक फॉर्मूला जानते हो आप, वी बराबर Q upon C, ठीक है। ये ऐसे भी होता है कि C बराबर Q upon V, ऐसे बोल सकते हो Q upon V। तो भाई जितना ज्यादा आवेश उतनी ही ज्यादा क्या धारिता, तो जिसका आवेश ज्यादा उसकी धारिता ज्यादा। समझ गए ना बच्चों, इतना तो समझ में आ गया होगा। अब बच्चों देखना जरा ध्यान से, इसको आपने क्यू आवेश दिया, तीन हिस्सों में बट गया, सब कुछ आपने लिख लिया। अब आप लिखोगे कि चित्र में तीन संधारित्र, चित्र में तीन संधारित्र, तीन संधारित्र जोड़े गए हैं जिनकी धारिताएं C1, C2 व C3 हैं। इतना आपने लिख लिया, जिनकी धारिताएं C1, C2 व C3 हैं। तीनों संधारित्रों, तीनों संधारित्रों की तीनों संधारित्रों में प्लेटों के बीच, तीनों संधारित्रों में प्लेटों के बीच विभवांतर समान है। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, अंडरलाइन कर लेना समान को, कि यहां से लेकर यहां तक जो मेरा आवेश है, सॉरी विभव है, वो क्या है बच्चों, समान है तीनों प्लेटों के बीच। तीनों प्लेटों के बीच जो मेरा विभव है वो क्या है, वो समान है, मतलब विभवांतर हमारा समान है। समझ में आई बात? विभवांतर जीरो है बट वो मैं बोलूंगा कि समान ही है, विभव क्या है, समान है प्लेटों के बीच। इतना आपने लिख लिया। अब देखो क्या करते हैं, इसको हम आगे निगमन शुरू करना, निगमन करना शुरू करते हैं। हम एक जानते हैं एक बात कि अगर पहले आवेश में, पहले संधारित्र में आवेश का मान निकालें, दूसरे संधारित्र में निकालें, फिर तीसरे में निकालें, तो और उसके बाद तीनों को जोड़ दें तो कुल आवेश के बराबर होगा, ऐसा हम लोग जानते हैं। बहुत सिंपल है। तो हम लोग लिखेंगे कि माना, माना तीनों संधारित्रों, माना तीनों संधारित्रों को दिया गया आवेश, दिया गया आवेश Q तीन, तीन भागों, भागों Q1, Q2 व Q3 में बट जाता है, बट जाता है, तब, तब Q बराबर अगर बात करूंगा तो आएगा Q1 plus Q2 plus Q3, ये हमारा आएगा Q1 plus Q2 plus Q3। परंतु, परंतु बहुत अच्छे से देखना बेटा, परंतु अगर मैं बात करूं Q1 की तो Q1 बराबर आएगा आपका C1V, है ना, फॉर्मूला होता है ना, Q बराबर CV, V बराबर Q upon C। फिर उसके बाद Q2 बराबर C2V, Q3 बराबर Q3 बराबर C3V। तो अभी इनमें रखना शुरू कर दो तो आपका आएगा, आपका आएगा Q बराबर C1V, C2V, C3V, common है कुछ V, अंदर बचेगा C1 plus C2 plus C3 और ये Q, ठीक। अब ये V को नीचे ले आओ, Q upon V is equal to the C1 plus C2 plus C3। समझ में आया इतना? अब हमें लिखना है कि यदि तीनों संधारित्रों के स्थान पर, तीनों संधारित्रों के स्थान पर केवल एक ही संधारित्र जुड़ा हो तब क्या होगा। स्क्रीनशॉट ले लेना अगर नहीं लिया है अभी तक तो। यदि तीनों संधारित्रों के स्थान पर एक संधारित्र जुड़ा हो तब तब C बराबर निकालोगे तो Q upon V आएगा। तो हम लोग लिखेंगे, इसको समीकरण नंबर एक मान लेंगे, अतः समीकरण नंबर एक से, और समीकरण नंबर एक कहता है कि Q upon C, Q upon V, इसकी जगह हम C लिख सकते हैं, तो C one C two plus C three आएगा। कितना आसान था ना, बोलो कितना आसान था बच्चों, इसको कितने आसानी से किया है। तो आप इसको चाहो तो जो मैंने यहाँ परंतु करके लिखा था वहां से भी कर सकते हो कि भाई तीनों संधारित्रों की जो तीनों संधारित्रों पे आवेश की मात्रा निकाल के बाद में आप लिख देते कि अतः कुल आवेश Q one plus Q two plus Q three, वहां पुट कर सकते हो, या फिर ये तरीका भी अपना सकते हो। फिर हम लोग लिखेंगे कि अतः आ, हम कह सकते हैं, हम कहते नहीं है, कह सकते हैं, ठीक है, हम कह सकते हैं कि समांतर क्रम संयोजन में तुल्य धारिता का मान, तुल्य धारिता, समांतर क्रम संयोजन में तुल्य धारिता सभी संधारित्रों की धारिताओं का बीजगणितीय योग होती है। समझ में आया? तो ये हमने आपको बताया कि कैसे हम लोग श्रेणी क्रम संयोजन हमारा क्या होता है, समांतर क्रम संयोजन क्या है, मैंने ये सारी चीजें बता दी हैं। प्लीज जल्दी से आप जो है स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे है, आपसे पूछना चाहता हूं, क्या आप बहाना बनाते हो? एक क्वेश्चन आपसे है, क्या आप बहाना बनाते हैं? और इसका जवाब आपको खुद ढूंढना है। जब आपसे बदतर इंसान, जब आपसे बदतर इंसान सफल होता है ना, तब यह सिद्ध होता है कि आप बहाना बनाते हो। जब आपसे कमजोर इंसान जिसके पास सोर्स नहीं है, इनकम का कोई, इनकम का भी कोई सोर्स नहीं है, वो आगे बढ़ता है, वो मेहनत करता है और उसके बाद फिर सिद्ध होता है कि हाँ आप बहाना बनाते हो। तो अगर आप बहाना बनाते हो, पढ़ाई से में मन नहीं लग रहा है, चीज़ें अच्छी नहीं, लेकिन अगर आप मेहनत नहीं कर रहे हैं तो ये सिद्ध है कि आप बहाना बनाते हैं, ठीक है। बहाना नहीं बनाना है, अच्छे से मेहनत कीजिए। बहुत ही जल्दी से बोर्ड पेपर की स्कीम आ जाएगी, फिर उसके बाद एक साथ सबके ऊपर बहुत बड़ा बोझ होगा। तो फाइनली ये चैप्टर लगभग एंड होने वाला है, ठीक है। इसके बाद हम लोग एक दूसरा चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है विद्युत धारा। तो आप लोग जल्दी जल्दी से अपना कोर्स कवर कर लीजिए। अभी अगर फर्स्ट चैप्टर नहीं पढ़ा है तो भी जल्दी से कवर कर लीजिए। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो सोच रहे हैं कि अरे अदर यूट्यूब चैनल पे कोर्स कंप्लीट हो चुका है, मैं बहुत पीछे हूँ। नहीं, पीछे नहीं हो आप, आपका कोर्स फिजिक्स का आप टाइम से ही फिनिश हो जाएगा, आप उसकी टेंशन मत लो। बस आप रेगुलर वीडियोस को देखो और अच्छे से प्रैक्टिस करते रहो, रिवाइज करते रहो। अभी अगर मैं फर्स्ट चैप्टर से रिलेटेड कोई क्वेश्चन किसी बच्चे से पूछ लेता और ये ऑफलाइन क्लास चल रही होती तो मोस्टली 90% बच्चे अभी फर्स्ट चैप्टर के क्वेश्चंस को ना बता पाते। तो कमी कहाँ है फिर, मेरे में या फिर आप में? इसलिए अगर जितने चैप्टर आपने पढ़े हैं उनका हर क्वेश्चन आपको आना चाहिए, तब सिद्ध होता है कि आप मेहनत कर रहे हो। तो आप मेहनत करो अच्छे से, आगे बढ़ना है तो आपको मेहनत तो करनी ही होगी, ठीक है। श्रेणी क्रम, समांतर क्रम संयोजन को मैंने बताया, आज मैंने चीज़ों को लिखा नहीं, पहले से बोलकर बताया, क्योंकि कुछ जो है समस्याएं थी जिसकी वजह से मुझे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिला। आप, आप लोग देख ही रहोगे कि सर का चेहरा भी कैसा दिख रहा है, थोड़ा थोड़ा सा फीवर था, पूरे दिन से लेटा था मैं। फिर अभी आ, जो वीडियो आपको अभी मिलेगा टाइम से पहले, उसके दो घंटे पहले ही मैंने ये रिकॉर्डिंग की है, और इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ लगातार मेहनत करते रहो बच्चों, और सफलता तो ज़रूर मिलेगी, ठीक है। चलो bye bye, take care, thank you so much.